हेलो माय यूट्यूब फैमिली, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी Rajputi odni को किस तरीके से तैयार करते हैं। ये जो ओढ़नी है वो टोरे की ओढ़नी है और इसके देखिए बीच में जो जॉइन आता है यहाँ पर कच्ची सिलाई होती है, तो आपको यहाँ पर पिको करना होगा, मतलब ओढ़नी के बीच में पिको करना है। फिर राइट और लेफ़्ट साइड दोनों साइड भी हमें पिको करना है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा धागे निकल रहे हैं। अगर बहुत ज़्यादा धागे निकलते हों तो आप कैंची से धागों को कट कर लीजिए, उसके बाद आपको यहाँ से फोल्ड करना है। आप चाहें तो पिको भी करवा सकते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, ये जो बीच में जो जॉइन होता है उसका एक एक धागा निकालते जाना है और आपको स्टिच करते जाना है। आप चाहें तो यहाँ पर पिको करवा सकते हैं, क्योंकि ये जो जुड़ा हुआ ना, मतलब कम ज़्यादा जुड़ा हुआ होता है। देखिए यहाँ पर देखिए आपको, जैसा कि मैं यहाँ पर बता रही हूँ, तो हम पहले इसे जोड़ लेते हैं। पहले हमें ओढ़नी को बिल्कुल भी कट नहीं करना है। ऐसा नहीं कि आप पहले आपको फोल्डिंग करते हुए आपको स्टिच करना है। ध्यान रहे धागे नहीं निकलना चाहिए। एक साइड आपको जो है वो पट्टी मिलेगी और एक साइड आपको धागे निकलते हुए मिलेंगे। तो सबसे पहले नीचे आपको पट्टी को रखना है, ऊपर वापस आपको धागा वाला जो कपड़ा होता है उसे रख करके हल्के हाथों से फोल्ड करना है। जितना आप पतला फोल्ड कर सकते हैं उतना आप कर लीजिए और इस तरीके से फोल्ड करते हुए आपको स्टिच कर लेना है। तो ये जो है बीच वाली लाइन आपको सिल लेनी है, जिससे कि मैंने आपको उस दिन बोला था उस वीडियो में कि ढाई पन्ने का ओढ़ना होता है, एक पन्ना पूरा होता है और एक आधा पन्ना होता है, तो दोनों को जोड़ करके ही ओढ़नी को बनाया जाता है। तो वो हमारी ओढ़नी जो होती है वो परफेक्ट होती है। तो इस तरीके से मैं पूरी ओढ़नी को फोल्ड कर दूंगी, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। और नीचे की साइड देखिए ये इस तरीके का होता है, जो कपड़ा मतलब पट्टी होती है नीचे की साइड और ऊपर की साइड आपको कपड़ा लेना है और हल्के हाथों से फोल्ड करते हुए पूरी सिलाई कर लेनी है। फिर राइट और लेफ्ट साइड जहाँ से धागे निकलते हो, ठीक है, और बिना धागे जहाँ धागे नहीं निकलते हैं, मतलब ओढ़ने की चार साइड होती है ना, दो साइड तो धागे निकलते हैं और दो साइड जो होती है वो पट्टी होती है। तो पट्टी की साइड आपको बिल्कुल भी स्टिच नहीं करना है, जहाँ से धागे निकलते हैं आपको वहाँ पर स्टिच करना है। तो पहले हमने बीच में सिल लिया, उसके बाद राइट एंड लेफ्ट आपको सिलाई कर लेनी है। तो हमारी जो ओढ़नी है उसका पिको हो जाएगा। आप चाहें तो मार्केट से पिको भी करवा सकते हैं। आपको एक बात का ध्यान रखना है कि पहले हम बीच में पूरा जॉइन करेंगे, उसके बाद अगर ओढ़नी एक्स्ट्रा होती है तो ही आपको कटिंग करना है, वरना आपको ओढ़नी को कट नहीं करना है, हमारी ओढ़नी कम पड़ सकती है। तो इसके लिए आपको देखिए इस तरीके से पूरा जो है स्टिच कर लेना है। तो ओढ़नी का जॉइंट और दोनों साइड से मैंने यहाँ पर स्टिच कर ली है, देखिए आप इस तरीके से। उसके बाद हम इसके अंदर लगाएंगे गोटा। तो किस तरीके से लगाते हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। वैसे तो प्रोसेस बहुत ही इजी है, पर भी किसी को नॉलेज नहीं होता है, उसके लिए मैंने ये वीडियो आपके साथ शेयर की है, क्योंकि ये जो कल्चर Rajputi कल्चर है वो बहुत कम लोग जानते हैं। तो ओढ़नी के बारे में, ड्रेस के बारे में, gotapatti work, all type videos हमारे चैनल पर अपलोडेड हैं, तो आप इसे देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये वाला गोटा आपको लेना है, इसमें जो है वो तार कम निकलते हैं और अच्छी क्वालिटी का गोटा है। आपको गोटे को अच्छे से देख करके ख़रीद लेना है।
ठीक है? और ये गोटा मैं आपको लगा करके बताऊंगी मशीन से, हाथ से भी आप लगा सकते हैं और मशीन से भी अच्छी वाली फिनिशिंग आप कर सकते हैं। हाथ से तो बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है, पर मशीन का यूज़ करके भी मैं आपको बहुत ही अच्छी फिनिशिंग वाला जो है ओढ़नी तैयार करके बताऊंगी। तो सबसे पहले आपको ये करना है कि मशीन की जो सेटिंग होती है ना, जो धागे की जो गैप, ठीक है, तो वो आपको फुल कर लेना है। तो मेरी मशीन के अंदर पाँच है, पाँच नंबर पे मैंने धागे का जो है वो रख लिया है ताकि मेरे जो धागे टाँके हैं वो बड़े बड़े आएंगे। और मैंने इस तरीके से फोल्ड करके इस कॉर्नर पे इस तरीके से स्टिच करना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करती हूँ, मैं सुई को पहले इसके अंदर डाल लेती हूँ, उसके बाद मैं इसे सेट करूँगी ताकि मुझे सेट करने में इजी रहेगा। और एक बात का आपको ध्यान रखना है कि आप है ना पीछे से हल्के हाथों से खींच करके लगाएं, जिससे क्या होगा कि धागे और बड़े-बड़े आएंगे। जब भी हमारी lace ख़राब हो जाती है तो हम lace को चेंज कर सकते हैं। और एक बात, आपको इसके अंदर जो है lace के अंदर कपड़े को रख करके हल्के हाथों से दबा लेना है, जिससे कि ये जो lace है वो सेट हो जाती है और इसके बीच में एक लाइन आ जाती है, जिससे भी आप बहुत ही ईजीली जो है लगा सकेंगे। और आपको क्या करना है कि lace का बॉर्डर जो होता है ना, वो या तो पीले कलर का आता है या फिर वाइट कलर के आता है। तो इन दोनों कलर में से आपको उसी कलर का थ्रेड लेना है। तो यहाँ पर जो है lace का जो साइड में है वाइट कलर का है, तो मैंने वाइट कलर का थ्रेड लिया है और हल्के हाथों से मैंने यहाँ पर खींचा है और मशीन को धीरे धीरे चलानी है। मशीन को जो है lace के ऊपर नहीं चलानी है। lace के ऊपर जो धागा होता है ना, वाइट कलर का जॉइंट जो होता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, वहाँ पर ही आपको मशीन को चलाना है हल्के हाथों से। तो आपका जो गोटा का लुक जो है बहुत ही सुंदर आएगा। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें ज़रूर बता देना कि आपको कैसा लगा हमारा गोटा लगाने का तरीका। बस आपको बस छोटे सा जो है वो ध्यान रखना है कि यहाँ पे जो धागा होता है ना lace पे बॉर्डर पे, उस धागे के अकॉर्डिंग ही आपको थ्रेड लेना होता है और थ्रेड को उसके ऊपर ही लगाना है। गोटे के ऊपर आपको मशीन बिल्कुल भी नहीं फेरनी है। अगर आप गोटे के ऊपर फेर फेरेंगे ना, मशीन को चलाएंगे तो जो गोटा निकलेगा, खिंचाव आएगा, मतलब बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती हैं। तो आपको बस धागे के ऊपर धागे को चलाना है। तो इस तरीके से आप पूरा गोटा जो है ओढ़नी के चारों ओर लगा लेना है। और मैं आपको कॉर्नर फोल्ड करना भी बताऊंगी, तो आप इसे देख लीजिए और ये ज़रूर बताएंगी आपको यह मेरी छोटी सी जो वीडियो है आपको कैसी लगी, कमेंट करके ज़रूर बता देना। और भी अगर आप इस तरह का वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपको राजस्थान कल्चर के अकॉर्डिंग पूरा जो आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, ज्वेलरी से लेकर के आपको सूट तक, डिज़ाइन तक, ओढ़नी तूरी कैसे लगाते हैं, मतलब जो भी आपको चाहिए राजस्थान कल्चर के अकॉर्डिंग वो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा। तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो अगर हेल्पफुल लगता हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी छोटी सी इन्फॉर्मेशन शेयर कीजिए ताकि वो भी मतलब कुछ सीख सकें। और अब देख लीजिए कि किस तरीके से जो है कॉर्नर फोल्डिंग करते हैं, क्योंकि इसमें बहुत जन को तकलीफ़ आती है, तो इसके लिए मैंने आपको ये वीडियो भी बता दी है।